Welcome to Neo Lessons. This is part three of phrasal verbs. इस वीडियो में हम जानेंगे बैक से बने phrasal verbs. Number one, back away. Back away का मतलब होता है टू रिट्रीट और गो बैकवर्ड्स, यानी पीछे हट जाना, कदम पीछे कर लेना। जैसे द क्राउड बैक्ड अवे, भीड़ पीछे हट गई या भीड़ ने कदम पीछे कर लिए। When the man pulled a knife, जब उस आदमी ने चाकू निकाला। Number two, back down. Back down का मतलब होता है टू रिट्रैक्ट और विदड्रॉ योर पोजीशन और प्रपोजल इन एन आर्ग्यूमेंट। किसी बहस में, किसी तर्क में अपनी बात वापस ले लेना, अपनी गलती मान लेना या ये मान लेना कि आप गलत थे किसी एक पॉइंट पर, इसको बैक डाउन कहेंगे। जैसे neither of them backed down in the argument, दोनों में से किसी ने भी अपनी गलती नहीं मानी उस बहस में। Number three, back into. Back into का मतलब होता है गाड़ी को रिवर्स गियर में किसी पार्किंग एरिया में ले जाना, दाखिल करना। जैसे he prefers to back his car into the garage, वो तरजीह देता है अपनी कार को पार्किंग करने के लिए गैरेज में, यानी कि वो गैरेज में अपनी कार को पार्क करने को बेहतर समझता है। Number four, back off. Back off का मतलब टू मूव बैकवर्ड्स या to lower the setting off. इसके दो मतलब हैं, एक या तो पीछे हट जाना या किसी चीज़ की सेटिंग को कम कर देना, जैसे टीवी की आवाज़ को या रेडियो की आवाज़ को या किसी चीज़ के कलर को धीमा कर देना, किसी चीज़ की सेटिंग को घटा देना। जैसे the police told the protesters to back off, ये पहले वाले मीनिंग के हिसाब से पुलिस ने प्रोटेस्टर्स को कहा कि आप पीछे हट जाइए। दूसरा sentence, please back off the volume, volume of the TV, यानी कि टीवी की आवाज़ कम कर दीजिए please. Number five, back out. Back out का मतलब होता है to withdraw specially from a commitment और कॉन्टेस्ट, किसी मुकाबले से पीछे हट जाना या किसी वादे से मुकर जाना। जैसे you agreed to come, you can't back out now, तुमने रजामंदी दिखाई थी, तुम तो तैयार थे आने के लिए, अब तुम पीछे नहीं हट सकते, वादे से नहीं मुकर सकते, तुमने आने का वादा किया था। दूसरा sentence, though she was a strong contender to win the show, हालांकि वो बहुत ही स्ट्रांग दावेदार थी, बहुत मजबूत दावेदार थी शो जीतने की, शी बैक्ड आउट, वो पीछे हट गई, उसने शो छोड़ दिया। The last one, back up. Backup का मतलब होता है to copy data so that it can be stored if the main copy is lost. Main copy को अगर खो दें तो उसको रिस्टोर रखने के लिए आप जो कॉपी बनाते हैं इसको बैकअप बैकअप कहते हैं। बैकअप का मतलब कंप्यूटर डेटा की कॉपी बनाना। जैसे be sure to backup your work, जो काम आप कर रहे हैं कंप्यूटर पे उसका बैकअप लेना मत भूलना, याद से उसका बैकअप ज़रूर लेना। ये थे बैक से बने कुछ phrasal verbs. इस तरह के वीडियोस के लिए प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और Neo Lessons को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video. You can follow us on Instagram, Twitter, Facebook and YouTube. Thank you.